नमस्कार दोस्तों, मैं संजय आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल में, जिसका नाम है Smart Trade System. तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बताना चाहूंगा आज Software का ऑप्शन का परफॉर्मेंस। अगर आप ऑप्शन में काम करते हो तो डेफिनेटली भाई पैसा बना रहे होंगे। अगर आप पैसा नहीं बना रहे हो तो भाई हाँ, इस वीडियो को जरूर देखो और Software की मदद से आप एक बार काम करके देख लो, डेफिनेटली पैसा बनाओगे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले निकालना चाहूंगा nifty. तो nifty यहाँ पर देखिएगा, आपका nifty मैंने निकाल रखा है फ्यूचर। nifty फ्यूचर मैंने यहाँ पे इसलिए निकाल रखा है क्योंकि हमें यहाँ पे स्ट्राइक प्राइस का चुनाव करना है और स्ट्राइक प्राइस का चुनाव करके हम यहाँ पर कॉल OPTION BUY करेंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप तेरह हजार नौ सौ छप्पन रुपए से यहाँ पर बाय का कॉल जनरेट हुआ था। हालांकि ये कॉल आपका फ्यूचर में सभी पैमाने पे सही था, यानी कि आप देख सकते हैं येलो लाइन के ऊपर बाय था, तीन की जगह छह इंडिकेशन ग्रीन थे और पाइवोट लेवल के ऊपर भी बाय था। तो यहाँ पर अगर फ्यूचर में जिन लोगों ने ट्रेड किया होगा भाई उन्होंने भी यहाँ पर पैसा बनाया। लेकिन देखिए मार्केट क्लोज हो गया, लेकिन यहाँ पर भी टारगेट अचीव नहीं हुआ। लेकिन ये बात पक्की है कि कल मार्केट में ओपन होने के बाद ये फर्स्ट टारगेट आपको दे देगा और सेकंड टारगेट भी दे सकता है। ठीक है, तो इस बात को नोट कर लीजिएगा और कल आप मार्केट में इसको चेक कर सकते हैं। अब मैं बात करता हूं भाई ऑप्शन में हम लोग यहाँ पर अगर काम करेंगे तो क्या करेंगे, तो बताना चाहूंगा यहाँ पर देखिएगा आपको स्ट्राइक प्राइस का जो चुनाव करना पड़ता है वो देखिएगा कैसे करते हैं। तो यहाँ देखिएगा तेरह हजार नौ सौ छप्पन से आपका बाय का कॉल जनरेट हुआ। तो जब बाय होता है तो हम क्या करते हैं, हम कॉल OPTION BUY करते हैं। तो फ्यूचर में बाइंग की प्राइस है यहाँ पर देखिएगा तेरह हजार नौ सौ छप्पन। तो यहाँ पर तेरह हजार नौ सौ पचास का जो कॉल ऑप्शन रहेगा वो आपका क्या रहेगा, वो एट द मनी कहलाएगा। ठीक है, और तेरह हजार नौ सौ का जो कॉल ऑप्शन रहेगा वो आपका इन द मनी कहलाएगा और चौदह हजार का जो कॉल ऑप्शन रहेगा वो आउट द मनी कहलाएगा। यानी कि ऐसी प्राइस जहां से मार्केट निकल चुका हो वो क्या कहलाता है, इन द मनी, और जहां पर मार्केट ट्रेड कर रहा हो वो एट द मनी कहलाता है। और आगे अगर मार्केट जा रहा है और बाय का कॉल है तो भाई डेफिनेटली वो आउट द मनी कहलाता है। तो हम यहाँ पर सिंपल ही तेरह हजार नौ सौ का स्ट्राइक प्राइस का चुनाव करेंगे तो यहाँ पर चेक कर सकते हैं। ये आपको देखिएगा तेरह हजार नौ सौ का मैंने कॉल ऑप्शन निकाल लिया। तो यहाँ पर इसकी वैल्यू देखिएगा नाइन्टी थ्री रुपीज पिचहत्तर पैसा के आसपास यहाँ पर इसकी वैल्यू आ रही है। तो यहाँ पर देखिएगा मैं इसको अप्रोक्स यहाँ पर एक राउंड फिगर ले लेता हूँ नाइन्टी फोर रुपीज का। अब banknifty सॉरी nifty का जो लोट साइज होता है कितना होता है, पचहत्तर का होता है। तो यहाँ पर पचहत्तर का लोट साइज से मैं इसमें इंटू कर दूंगा तो टोटल वैल्यू आ रही है एक सिंगल लोट में आपको यहाँ पर सात हजार रुपये खर्च करने पड़ेंगे।
तो यहाँ पर सात हज़ार रुपये का मार्जिन अगर आपकी जेब में है, आपके डीमेट अकाउंट में इतना पैसा है तो आप यहाँ पर एक सिंगल लोट यहाँ पर परचेज कर सकते हैं। और यही काम अगर आप दस लोट में करोगे तो कम से कम आपका सत्तर हज़ार का मार्जिन लगेगा। अब यहाँ पर साहब देख लेते हैं भाई, यहाँ पर देखिएगा आपका फ़र्स्ट टारगेट अचीव हुआ। तो ज़्यादा बड़ी बात नहीं भाई, फ़र्स्ट टारगेट अचीव हुआ तो देख लेते हैं भाई फ़र्स्ट टारगेट में कितना पैसा मिला। तो यहाँ पर देखिएगा फ़र्स्ट टारगेट आपका अचीव हुआ, लगभग आपको यहाँ पर देखिएगा लगभग नौ पॉइंट के आसपास पैसा मिल चुका है। नौ पॉइंट छोड़ो, मैं आठ पॉइंट यहाँ पर गिन लेता हूँ और यहाँ पर देख सकते हैं सिंगल लोट में आपका मुनाफा कितना है, लगभग छह सौ रुपए का। और यही काम अगर दस लोट में हुआ करता तो यहाँ पर देखिए आपका मुनाफा होता छह हज़ार रुपए का। तो साहब nifty की बात मैंने यहाँ पर कर ली, nifty के अंदर आई थी एक ही कॉल जनरेट हुआ था इसलिए मैंने आपको बताया। अब बात करते हैं साहब banknifty के रिगार्डिंग। तो banknifty की बात कर लेते हैं, ये रहा banknifty. अब banknifty में देखिएगा आपको दो कॉल दिखाई दे रहा है, आपको एक सेल का कॉल दिखाई दे रहा है, एक बाय का कॉल दिखाई दे रहा है। दोनों ही आज के कॉल है। आप यहाँ पर डेट नोट कर सकते हैं, देखिए करंट की, देखिए उसमें क्लिक किया तो यहाँ पर ऊपर देखिएगा डेट आपको आज की दिखाई दे रही है। अगर यहाँ पर क्लिक करूँगा तो ये भी देखिएगा डेट आज की आपको दिखाई दे रही है। तो सबसे पहले मैं अपना बाय की कॉल की बात कर लेता हूँ। तो बाय कितने जनरेट हुआ, इकतीस हजार तीन सौ चालीस से बाय का कॉल जनरेट हुआ। ठीक है, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, हम यहाँ पे इसके नीचे, ये प्राइस आपकी जो करंट में है इसके नीचे का यहाँ पर in the money call option यहाँ पर बाय करेंगे। तो मैंने यहाँ पर देखिएगा निकाल रखा है इकतीस हजार वाला कॉल ऑप्शन। तो यहाँ पर देखिएगा चार सौ सात रुपए से आपका बाय का कॉल जनरेट हुआ था और इसके बाद देखिएगा मार्केट में फर्स्ट टारगेट ही अचीव हुआ, ज्यादा अचीव नहीं हुआ क्योंकि भाई मार्केट पास ज्यादा टाइम नहीं था, तो आपको हो सकता है कल पैसा ज्यादा मिले लेकिन आज कम मिला। तो चार सौ सात रुपए से अगर हमने एंट्री किया तो इसमें लोट से कितना होता है banknifty का, वो होता है पच्चीस का। तो टोटल आपकी वैल्यू यहाँ पर जनरेट हुई वो लगभग दस हजार रुपए के आसपास आपका मार्जिन लगा। अगर यहाँ पर आपको फर्स्ट टारगेट अगर मिला, फर्स्ट टारगेट आपने लिया तो लगभग आपको यहाँ पर देखिएगा मैं कैलकुलेशन करके दिखा देता हूँ। यहाँ पर फर्स्ट टारगेट की वैल्यू आपकी कितनी है, चार सौ पैंतीस रुपए। ठीक है, इक्यासी पैसा छोड़ो और यहाँ पर देखिए चार सौ सात से एंट्री प्राइस थी, यानी टोटल आपको अट्ठाईस पॉइंट मिले। अगर सिंगल लोट में यहाँ पर काम होता तो लगभग सात सौ रुपये मिलते और यही काम अगर दस लोट से होता तो यहाँ पर सात हजार का प्रॉफिट आपका निकल के आता। अब यहाँ पर एक चीज बता दूँ कि banknifty के अंदर बाय तो बना बना लेकिन सेल भी बना था, तो सेल वाला काम भी यहाँ पर करना था, ये भी आज की डेट थी साहब। तो यहाँ पर देखिए सेल जनरेट हुआ इकतीस हजार दो सौ से। ठीक है, तो हम यहाँ पर in the money put option buy करेंगे। तो इसका इन द मनी क्या होगा, इन द मनी इसका रहेगा लगभग इकतीस हजार तीन सौ का और इकतीस चार सौ, इकतीस पाँच सौ इन द मनी पाएँगे और नीचे यानी इकतीस हजार सौ, इकतीस हजार ये आपके आउट द मनी कहलाएँगे। तो यहाँ पर हम इन द मनी निकाल दिखाते हैं, वहाँ पर देखिएगा आपका इन द मनी मैंने निकाल लिया इकतीस हजार तीन सौ वाला, लेकिन इकतीस तीन सौ वाले में यहाँ पर देखिएगा कोई भी कॉल जनरेट नहीं हुई, तो हम यहाँ पर इकतीस चार सौ वाला देख लेते हैं। तो इकतीस चार सौ वाला में देखिएगा आपका बाय कॉल जनरेट हुआ था यहाँ से। अब इसकी वैल्यू कितनी थी चेक कर सकते हैं, तीन सौ अड़सठ रुपए। यहाँ पर सिंगल लोड की वैल्यू यहाँ पर निकल के आ रही है लगभग नौ हजार रुपए के आसपास, नौ हजार दो सौ का आपका मार्जिन यहाँ पर सिंगल लोड में लगता।
और यहाँ पर देखिएगा, आपको फ़र्स्ट एंड सेकंड टारगेट आपको यहाँ पर अचीव होते हुए दिखाई दे रहे हैं। अगर हम यहाँ पर बात करते हैं सेकंड टारगेट तक ही बात करूँ तो यहाँ पर देखिएगा चार सौ रुपए का आपका सेकंड टारगेट था। आपकी एंट्री प्राइस लगभग तीन सौ अड़सठ रुपए के आसपास, यानी टोटल आपको छप्पन पॉइंट मिले हैं। सिंगल लोड के अंदर आपने कितना पैसा बनाया? चौदह सौ रुपए, और यही काम अगर दस लोट में होता तो आप लगभग चौदह हजार रुपये बनाते। तो सिंपल से यहाँ पर फंडा मैंने आपको बताया कि आपको देखिएगा BankNifty के अंदर दो कॉल मिले आज, और दोनों में आपने टारगेट अचीव किया, और आपको यहाँ पर एक कॉल मिला nifty के अंदर, और nifty के अंदर भी आपने पैसा बनाया। तो ऑप्शन ट्रेडर जो होता है सर, वो डेली बेसिस पे पैसा हालांकि कभी-कभी नहीं भी बनाता, क्योंकि भाई डेली बेसिस पे यहाँ पर कॉल्स ही नहीं मिल पाते, क्योंकि nifty में आपने देखा होगा लगातार अप ट्रेंड चल रहा था, BankNifty में आपने देखा लगातार मार्केट में अप ट्रेंड चल रहा था, अभी इसके पहले देखिए कॉल ही नहीं बना। तो ऑप्शन ट्रेडर को थोड़ा धैर्य भी रखना पड़ता, धीरज रखनी पड़ती है। लास्ट कॉल देखिएगा BankNifty में कब बना था, 22 तारीख को। इसके बाद देखिएगा आज जाके कॉल जनरेट हुआ साहब 30 तारीख को। तो लगभग 5 से 7 दिन उसने आराम किया ऑप्शन ट्रेडर ने, लेकिन जब पैसा कमाने की बारी आई तो भाई ऑप्शन ट्रेडर ही पैसा बनाता है। आप खुद यहाँ पर चेक करो, अगर दस लोट से काम करते हैं, यहाँ पर देखिएगा चौदह हजार तो ये कमा लिया, और यहाँ पर अगर मैं बात करूँ सिंगल लोट की तो यहाँ पर लगभग सात हजार के आसपास कमाया था, लेकिन छः जोड़ लेता हूँ, ये छः कमा लिया और छः आपने बैंक सॉरी nifty के अंदर कमा लिया। nifty के अंदर कमाया लगभग टोटल अगर देखें तो आज की इनकम लगभग छब्बीस हजार रुपये के आसपास होती है nifty और bank Nifty only call put के अंदर काम करके। तो काफी अच्छा Software है ये nifty और BankNifty कॉल ऑप्शन में आपको काफी ज्यादा यहाँ पर एक्यूरेसी देता है। लगभग हमारी एक्यूरेसी जो आती है एक्यूरेसी वो लगभग 99% एक्यूरेसी रहती है। तो आप डेफिनेटली इसको एक बार यूज करके देखें और आप भी यहाँ पर जज करें भाई कि Software की कमाल का है कि नहीं। और डेली बेसिस पे ऑप्शन के अंदर पैसा कमाना चाहते हो तो Software का जरूर यूज करें। और अगर आप चाहते हो भाई लाइव मार्केट में Software कैसा चलता है, कैसा वर्क करता है, तो उसका लाइव परफॉर्मेंस देखना चाहते हो तो हमारी ये रही वेबसाइट। वेबसाइट पे आके सिंपल से यहाँ पर आपको रिक्वेस्ट डेमो पे क्लिक करना पड़ेगा। यहाँ पर जैसे आप क्लिक करते हो तो यहाँ पर देखिएगा डेमो फॉर्म आपका ओपन हो जाता है, इसको आपको फिलअप करना है और सेंड मैसेज पे क्लिक कर देना है। इसके बाद लाइव मार्केट में हमारे टीम आपको कॉल करेंगे और इसके बाद लाइव डेमो आपको दिखाया जाएगा। जो भी आपके Software के रिगार्डिंग डाउट रहेंगे सारे आपके लाइव मार्केट में क्लियर किए जाते हैं। तो दोस्तों डेमो जरूर देखिएगा, क्योंकि भाई डेमो बिल्कुल फ्री होता है और कोई भी दोस्त हमारा डेमो देख सकता है, डेमो का कोई चार्ज नहीं होता। यानी कि आपके डाउट सोल्व करना ये हमारी जवाबदारी, इसलिए डेमो जरूर देखें और Software का एक बार जरूर यूज करके देखें। डेफिनेटली आप पैसा बनाओगे, क्योंकि सर मार्केट में क्या होता है वो ही पैसा बनाते हैं जिनके पास अलग STRATEGY होती है, अलग टूल होता है। और आप भी पैसा बनाना चाहते हो तो स्मार्ट ट्रेड काफ़ी अच्छा प्लेटफॉर्म है जो कि आपको काफ़ी ज़्यादा मदद करता है पैसा बनाने में। तो आशा करता हूँ दोस्तों आपको सारी जानकारी अच्छी लगी होगी। जानकारी अगर अच्छी लगे तो वीडियो जरूर लाइक कीजिएगा और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलता है दोस्तों ने वीडियो साथ, तब तक के लिए बाय एंड थैंक यू.